हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू कौन स्टेडी आज का हमारा चैप्टर है प्रॉबिल्टी जो की मैट्स का एक पार्ट है और आज हम इसमें करने जा रहे हैं पार्ट वन शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए इसके लाब हम फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं जल्दी से हमें हर जगा फॉलू कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस्मत कीजिए मैट्स की सारी जेके SSB क्लास 4 की जितनी भी वीडियोज हैं वो सारी वीडियोज आपको इस प्लेलिस्ट में अराम से मिल जाएंगी तो शुरू करते हैं हमारे आज प्राबिल्टी का कंसेप्ट प्राबिल्टी जो है चैप्टर हमारा एक चीज़ मैं आपको स्टार्ट में ही बता दूं कि प्राबिल्टी के आंसर जो होते हैं वो हमेशा फ्रेक्शन में आते हैं क्यूं क्यूंकि इसमें एक नियुमिनेटर एक denominator अगर ये दो चीज़े हम निकाल लेंगे तो हमारा final fraction बन जएगी और वही final fraction होगी हमारी answer तो अब हमें देखना है कि numerator और denominator में ऐसी कौन सी चीज़े आ रही है जो हमें हमारा answer निकालने में help करेंगी तो probability का formula क्या है numerator क्या होता है एक event कितनी बार हो रहा है उसको हम कहेंगे numerator और वो event total कितनी बार हो सकता है उसको हम लेंगे denominator ये चीज़ आपको भी सुनने में समझनी आएगी लीजिए एक example के साथ आपको मैं समझाता हूँ suppose कर लीजिए आप working है आज शाम को आप अपने घर पे बैटे हैं कल सुबह आपको office जाना है अब office जाने की क्या दो event हो सकते हैं अब देखिए अभी करोना का time चल रहा है तो office जाने के लिए भी outcome हो सकते हैं कि यहां तो office खुलेगा यहां तो office नहीं खुलेगा कैसे देखिए अगर आपका कल office जो खुलना है उस area में अगर red zone हो गया होगा यानि की कोई करोना का patient आगया होगा तो आपका office ऑफिस सी बात है बंद हो जाएगा अगर उस area में कोई red zone नहीं हुआ होगा तो आपका office खुलेगा तो total कितने outcomes होगे कि कल आपका office खुलेगा या फिर नहीं खुलेगा तो total outcome होगे 2 क्योंकि यहां तो खुलेगा यहां तो नहीं खुलेगा red zone होगा तो नहीं खुलेगा red zone नहीं होगा तो खुलेगा अब ये है total outcome पर इन दोनों में से कोई एक ही event अकर होगा यानि कि कल अब जब जाओगे वहाँ पे आपको पता चलेगा कि red zone है तो यानि कि आपका office बंद है ये हो गया एक event या फिर वहाँ red zone नहीं हुआ तो आपका office खुल है ये हो गया एक event total event थे दो या तो खुलेगा या तो नहीं खुलेगा जिन में से at a time एक ही event जो है वो अकर कर रहा है तो हमारा numerator होता है वो event जो at present अकर कर रहा है denominator होता है कि total कितनी possibilities थी कि total कितने outcomes हो सकते थे कि उस event के होने के तो इस case में जो मैंने आपको example दी है इसमें total number of outcomes थे दो कि bank या तो खुलेगा या तो नहीं खुलेगा आप next day जाते हो और आप देखते हो कि red zone नहीं है तो आपका एक event वहाँ पे उस time पे अकर कर रहा है जो कि है bank खुलना है तो आपका outcome आजाएगा आपकी total probability आजेगी 1 by 2 जिसमें 1 numerator है 2 denominator है अब देखिए maximum probability होती है 1 और minimum probability होती है 0 1 के उपर probability जानी सकती 0 से नीचे probability जानी सकती अब इसकी भी मैं आपको example दे के समझाता हूँ for example आज Saturday आप अपने घर पे बैठे हो कल Sunday है तो आपका office कल definitely नहीं खुलना तो आपको ये चीज़ पता है कि आपका office कल खुलना ही नहीं है चाहे आपके office वाले area में red zone हो नहीं हो फरक नहीं पड़ता तो office खुलने की probability क्या होजेगी इस case में office खुलने की probability होजेगी 0 क्यों क्यों क्योंकि कल Sunday है और आपको पता है office definitely नहीं खुलना है और वहीं अगर मैं आपसे पूछूं कि office ना खुलने की probability क्या होजेगी तो office ना खुलने की probability होजेगी 1 क्यों क्योंकि कल Sunday है Sunday यानि चुटी है तो office आपका definitely नहीं खुलेगा ठीक है जब आपको definitely पता हो कोई चीज तो उस case में आपका answer 0 या फिर 1 आएगा otherwise हर case में आपका answer fraction में आएगा अब यह जो मैंने last point लिख है P event के उपर मैंने एक mark लगाया हुआ है is equals to 1 minus P e P e मैंने आपको बताया कि एक event के होने की probability क्या है अगर हम उसे 1 से minus कर देंगे क्योंकि maximum possibility तो 1 नहीं होती है अब for example कि आपके bank के खुलने की क्या probability थी मैंने आपको बताया 1 by 2 जब आप 1 से 1 by 2 minus करोगे तो आपके पास क्या आजाएगा 1 by 2 ही बचेगा तो वो 1 by 2 कौन सा होगा वो 1 by 2 ये चीज होगी कि आपके bank ना खुलने की probability क्या थी तो P, E के उपर mark आगया कि event जो है वो नहीं अकर करेगा उसका formula ये है कि आप 1 को minus कर दो उस event से जो की अकर कर रहा है ये आपको सुनने में भी बड़ा जीब लगेगा जब हम आगे-आगे questions करते जाएंगे आपको अपने आप चीज़े समझ आनी शुरू हो जाएंगी फिलाल के लिए आप बस यह याद रखिए कि numerator में जो event उस time अकर कर रहा है numerator में वो आएगा और denominator में total number of events आजएंगे ठीक है अब बात करते हैं हमारे probability में कौन से types के question आ सकते हैं तो चार types के question आएंगे जिसमें से एक है coins दूसरा है dices थर्ड है cards और fourth है marbles तो आज हम जो करने जा रहे हैं आज हम करेंगे coins coins शुरू करने से पहले सबसे पहली चीज़ तो आपको यह देखने होगी कि coins के number of faces कितने है तो आपको पता है coin में दो ही face होते हैं जिसको कहते हैं एक को कहते हैं हम head और एक को कहते हैं tails ठीक है तो coin के दो faces होते हैं अब total outcomes यान की denominator की बात चल रही है total outcomes coin के case में क्या होंगे 2 raise to power n 2 है face कि कितने face थे n आगे number of coins number of coins for example आपको कहा हुआ कि 3 coins है हमने 3 coins को उच्छा लाए तो आपके पास n आ गया 3 coin के कितने faces होते हैं 2 तो 2 raise to power 3 हो जाएंगे total number of outcomes आ जाएंगे हमारे पास 8 इसी basis पे सारे question होंगे अब आपको होगे कि sir आपने denominator तो बता दिया तो numerator कैसे निकालना है तो numerator निकालने से पहले मैं आपको एक concept बताना चाता हूँ जो कि numerator निकालने में use होगा definitely नहीं होगा पर कुछ कुछ questions में होगा जैसे number of coins बढ़ते जाएंगे तो ये वाला method लगेगा तो ये concept ये है ये concept है factorial का अगर आपने पहले से इस चीज़ को पढ़ा हुए तो well and good अगर नहीं पढ़ा तो मैं आपको बता देता हूँ factorial होता क्या है जिस भी number का factorial हमें निकालना होता है उस number को हम decrease करते जाएंगे और आपस में multiply करते जाएंगे till 1 जैसे की आपको 3 का factorial लगाना है तो आप 3 से शुरू करेंगे 3, 3 में एक decrease किया आगया 2, 2 में एक decrease किया 1 तो 3 से लेके 1 तक आप सारे numbers multiply करोगे similarly अगर 6 का factorial नकालना है तो 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 1 पे आगे ही आप अपने factorial को रोकोगे उससे पहले आप factorial को नहीं रोकोगे 3rd point आगया 8 तो 8 into 7 आगे मैंने 6 factorial लिखा है तो क्यों लिखा है मैंने 6 factorial कोगे आपने उपर देखा कि 6 factorial वही चीज़ है जो 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 इस 6 factorial की जगा ये पूरी की पूरी value आईगी तो मैंने 8 factorial को एक ऐसी form में convert कर दिया जिसको हम आगे question में use कर सकते हैं कैसे ये मैं आपको question के time ही बताऊँगा अब जैसे हमें निकालना है कि numerator में जो हमें number of events डालने है हमने 8 सिक के उच्छा ले और उसमें से 3 heads और 5 tails कितनी बार आ सकते हैं ठीक है number of events क्या होगा उनका तो हमने देखा कि occurrence क्या चाहिए हमें occurrence हमें चाहिए कि 3 heads चाहिए और 5 tails चाहिए ठीक है अभी सिरफ numerator की बात चल रही है denominator की बात नहीं चल रही denominator मैं आपको इस पार्ट में बताऊंगे ही नी numerator क्या हैगा फिलाल ये चीज सीखिए टोटल 8 coins थे तो सबसे पहले चीज तो आपने 8 factorial का यूज तो करना ही करना है क्यों क्यों क्योंकि टोटल 8 coins थे अब उन्होंने पूछे 3 heads ये 3 heads repeat हो रहे हैं head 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 एक similar event है ठीक है तीन सिकों में आ रहा है बिशक पर है तो एक similar face है ना कि 3 heads है तो हम एक 3 factorial heads के लिए use करेंगे 5 factorial हम tails के लिए यूज करेंगे क्योंकि 5 tails आ रहे हैं अब हम इनको arrange कैसे करेंगे ये देखिए ये number of events में numerator और denominator है ये probability वाला denominator नहीं है ये अभी सिरफ और सिरफ number of events की बात चल रहे है मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि इस denominator को probability के denominator से confuse मत करिएगा अभी हम number of events की बात कर रहे हैं तो 8 factorial as it is मैंने आपको बताया सबसे उपर आएगा अब जो repeat हो रहे थे यानि कि जो 5 tails और 3 heads के लिए हमने जो 3 factorial और 5 factorial use किया था क्योंकि क्यों किया था क्योंकि वो repeat हो रहे थे वो हम denominator में लिखेंगे यहीं अगर 4 heads और 4 tails पूछा था तो हम 4 factorial into 4 factorial लिखते denominator में numerator में numerator में 8 factorial या था denominator में ही सारी change आएगी जो चीज जितनी बार repeat हो रही होगी हम उसका factorial लिखके denominator में डाल देंगे तो 8 factorial आगे हमारे total event कितने हो रहे थे की 8 सिखके है ठीक है तो 8 factorial tails 5 बार repeat हो रहे थे तो नीचे हमने denominator में लिख लिया 5 factorial और heads 3 बार repeat हो रहे थे तो हमने denominator में लिख लिया multiply करके 3 factorial जब हम इसको solve करेंगे तो मैंने आपको पहले ही बताया था जब मैंने 8 factorial की explanation दी थी हमें यहाँ denominator में 5 factorial दिख रहा है तो 8 को हम उतना ही खोलेंगे कि हमारा 5 factorial आ जाए ताकि हम numerator और denominator को cancel out कर सके तो हमने लिखा 8 into 7 into 6 into 5 factorial 5 factorial numerator में दिख रहा था और denominator में दिख रहा था वो cut गया अपस में अब हमारे पास बचा 8 into 7 into 6 divided by 3 factorial जब हम 3 factorial को expand दरेंगे वो 3 into 2 बनेगा और 3 into 2 क्या होता है 6 तो 6 से 6 cancel out हो गया हमारे पास बचा 8 into 7 यानि कि जो numerator में value आनी है वो होगी 56 यह है number of events यह सिरफ probability वाले case में numerator आएगा ठीक है numerator होगे 56 और denominator तो आपको पता ही है क्या होगा अगर probability पूछी जाती इसी कोशन में तो denominator होता 2 raised to power 8 क्यों क्योंकि 8 सिक्के हैं और एक coin के 2 ही faces होते हैं तो numerator था आपका 56 denominator होगा 2 raised to power 8 अगर probability पूछी जाएगी तो इस fraction को जब भी आप solve करोगे वो आपकी probability आजाएगी अब बात करते हैं concept of maximum or minimum maximum या फिर at most minimum या फिर at least इसे क्या कहते हैं इसका मतलब क्या होगा और अगर हमें question में इसका mention किया होगा तो हमें क्या देखना है अब देखिए maximum क्या होता है कि जादा से जादा यानि कि आपके upper limit की बात की जा रही है और अगर question में दिया होगा कि maximum four events, four toffees या फिर at most four toffees यानि कि four जो है जो आपको number दिया होगा maximum के साथ जो आगे नोनोंने number लिखा होगा वो आपका upper limit होगा तो maximum four toffees अगर हमारी example बात कर रही है तो इसमें कितनी toffees की बात की जा सकती है इसमें zero, one, two, या फिर four यानि कि zero से लेके four तक toffees की बात की जा रही है क्यों? क्योंकि maximum के साथ लगा हुए four और four है हमारी upper limit similarly अगर minimum four toffees लिखा होगा तो minimum के आगे लिखा होए four अगर maximum upper limit था तो minimum क्या होगा? minimum होगी lower limit तो यानि four आपका सबसे छोटा number होना चाहिए इसमें तो four से लेके अगर आगे बढ़ते जाएंगे तो maximum number क्या है जहां पे हमारी numbers की counting आगे खतम होती है तो ऐसा कोई number नहीं है जिस उस term को हम कहते हैं infinity यानि कि इन numbers का कोई end ही नहीं है तो minimum four toffees के case में हम four से शुरू करेंगे और लेके जाएंगे infinity पे जाके खतम करेंगे तो range के आगे इसकी four से लेके infinity maximum upper limit है तो four आपका सबसे बड़ा number होगा आप zero से लेके जाएंगे four तक minimum lower limit है तो four आपका सबसे चोटा number होगा four से लेके जाएंगे आप infinity तक ठीक है इस चीज में confuse मत होईएगा अब आते हैं हमारे questions की series पर पहला question कहा रहा है कि probability बताइए हमें दो heads चाहिए exactly दो heads ठीक है maximum minimum की बात नहीं चल रही जब वो तीन सिक्के फैंकेंगे तो देखिए denominator तो आगया हमारे पास denominator क्या होगा two raised to power three क्यों क्योंकि तीन सिक्के फैंके थे और सिक्कों के दो ही faces होते हैं तो two raised to power three आगया हमारा denominator यानि कि two raised to power three की value क्या होती है two का cube आठ तो two का cube आगया हमारे पास आठ तो total outcomes तो आगया हमारे पास आठ यानि हमारे पास denominator आगया अब हमें बस numerator पे काम करने हैं उन्हें कहा है कि तीन सिक्के फैंके हैं और दो heads होने चाहिए तो इसको हम एक बार arrange करने ही कोशिश करेंगे तो पहला event ऐसा आ सकते है H, H, T एक event यह आ गया दूसरा event ऐसा भी आ सकते है H, T, H और तीसरा event ऐसा भी आ सकते है T, H, H आप स्पोस कर लिजिए तीन सिक्के एक line में नीची जमीन पे पड़ें हैं पहले वाले सिक्के पे आपको head दीख रहे है पर यह वाला head हमारा match कर रहे है second event से और वैसे ही हमारा third event भी होगा अगर पहले वाले सिक्के पर आपको tail दीखेगा दूसरे पर head और तीसरे पर भी head दीखेगा आप सिधा यह नहीं कह सकते कि आपने तीन सिक्के उच्छा ले दो head आ गया एक tail आ गया तो तीन outcome है जिसमें से दो head है तो 2 by 3 है हमारा answer यह totally गलत होगा उन सिक्कों पे जब वो जमीन पे गिरते हैं first, second, third इन तीन सिक्कों पे कौन से कौन से time पे कौन से जगह पे heads आ रहे है यह चीज भी matter करती है ठीक है heads की position first है या फिर second है यह फिर third है यह सब चीज़े भी matter करती है तो हमारे event हमें पता चल के 3 है तो numerator आ गया हमारा 3 denominator आ गया 8 अब आप को होगे कि sir अभी आपने पीछे इतना factorial की कहानी वगरा सुनाई इतनी कुछ यह वो तो वो तो कहीं use हुआ ही नहीं है ना तो एक बार आपको उस तरीके से भी explain करता हूँ अगर आपको उस तरीके से better समझाता है तो मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले हमने 8 सिक्के उच्छा ले थे जिसमें से 3 heads थे 5 tails थे तो numerator में उस event के अकर होने के numerator में तो हमने 8 ही लिखा था ना denominator में हमने वो चीज़ लिखी थी जो repeat हो रही है तो अगर हम इस question को भी उसी तरीके से करें कि 2 heads चाहिए हमें और एक tails चाहिए तो numerator में तो 3 factorial ही आएगा क्यों? क्योंकि 3 सिक्के है ठीक है numerator में हमने लिखा 3 factorial अब हमें 2 heads चाहिए एक tails चाहिए तो denominator में 2 factorial into 1 आएगा तो numerator आगया हमारे पास 3 into 2 factorial denominator आगया 2 factorial into 1 तो 2 factorial से 2 factorial कटेगा तो हमारे पास final answer even number of events बनेंगे 3 ही आप वैसे भी कर सकते हैं आप ऐसे भी कर सकते हैं totally आप पे depend है दोनों तरीकों से करोगे same ही answer आएगा तो हमारा final answer हो गया probability आएगी 3 by 8 अगर सिरफ number of events बोलो आता तो 3 आता probability बूचिए तो number of events divided by total outcome तो 3 by 8 आगया हमारा answer चलते हैं हमारे next question पे अब इन्होंने काया find the probability of getting at most 2 heads on throwing 3 coins मैंने आपको बताया था at most का मतलब है maximum अब इन्होंने की है बात maximum 2 heads आने की maximum का मतलब क्या upper limit होगी 2 यानि की 0 heads भी आ सकते है 1 heads भी आ सकते है 2 heads भी आ सकते है ठीक है पर 3 के 3 heads नहीं आने चाहिए तो मैंने starting में आपको एक formula बताया था कि P E के उपर एक mark जैसा था is equals to 1 minus P E तो हम पहले वो वाला event निकाल लें जो इन्होंने नाग पूछा हुआ है यानि की अगर हम 3 heads निकाल लें क्योंकि एक लोता वही option बचाना कि जो occur नहीं होना चाहिए 0 heads भी हो सकते है 1 head भी हो सकते है 2 head भी हो सकते है क्योंकि maximum 2 heads की बात चल रही है पर 3 के 3 heads नहीं होने चाहिए तो हम अपने comfort के लिए पहले 3 के 3 heads ले ले लेते हैं उसको निकाल लेते हैं जब हम उसको 1 से minus करेंगे हमारा answer आजाएगा क्योंकि maximum probability होती है 1 और probability नहीं होने की कैसे निकलेगी जब हम probability होने की minus कर लेंगे 1 से तो अब हम देखते हैं कि अब आप 3 सिक्के उचालते हो तो उसमें 3 के 3 heads कब आते हैं 3 के 3 heads सिरफ 1 ही बार आएंगे ऐसा 1 ही event होगा जब 3 के 3 heads आएंगे क्योंकि 3 सिक्के उचाले है और 3 पे आपको heads दिखे तो वो तो 1 ही बार आएगा वैसे कि अगर 3 पे आपको 2 raised to power 3, 8, हमारा ये probability हो जाएगी, 1 by 8, ये कौन सी probability निकाली, कि जब हमने 3 सिक्के उचा ले, और 3ों के 3 पे heads आया, पर उन्होंने इस चीज के लिए नहीं पूचा, उन्होंने कहा के, at most 2 heads, यानि कि यहां तो 0 head हो, यहां तो 1 head हो, यहां तो 2 head हो, कोशन में पूची गई है, हमने वो probability निकाली, जो नहीं पूची गई थी, उसको 1 से माइनिस किया, तो हमारे पास वो probability आ गई, जो हमें पूची गई थी, इसी base पे आपका question ये solve होगा, आप दूसरे तरीके से भी कर सकती है, 0 head लेके, फिर 1 head लेके, फिर 2 head लेके, फिर 3 को plus करो, जो final answer आएगा, वो भी 7 by 8 ही आएगा, पर वो थोड़ा lengthy हो जाएगा, इसी लिए मैंने आपको starting में ही एक formula बताया था, जिसके basis पे आप इस question को solve कर लोगे, चलते हैं हमारे next question पे, इस question में 8 सिकों को एक ही साथ हवा में उच्छा लगया है, उनने का है, exactly बताये कि 3 head कितनी बार आएगा, अब एक चीज़ देखिए, आपके सामने जमीन पे 8 सिके पड़े होई हैं, जिन में सिरफ 3 heads होने चाहिए, तो बाकी के 5 सिकों पे क्या होगा, बाकी के 5 सिकों पे टेल होगा, तो चलिए देखते हैं, अब इस question को further कैसे solve करना है, हमने लिखा कि total number of outcome क्या होंगे, 2 raise to power 8, यानि कि हमारा denominator तो आगया 256, अब हमें सिरफ number of events यानि की probability की numerator पे काम करना है, तो आपने देखा कि question ने क्या demand किया है, कि 3 heads होने चाहिए, बाकी 5 के बाच tails होने चाहिए, total तो आगे 8 events, यानि कि HHHTTTT, 3 heads, 5 tails, अब मैंने आपको बताया था कि 8 तो उपर आए गई आएगा, number of events के numerator में 8 तो आए गई आएगा, denominator में क्या आएगा, कि कौन सी चीज कितनी बार repeat हो रही है, heads हो रहे हैं 3 बार, हमने लिखा 3 factorial, tails हो रहे हैं 5 बार, हमने multiply कर दिया उसको 5 factorial के साथ, तो हमारी equation बनी ऐसी 8 factorial है, हमारे number of events के numerator में, और 5 factorial into 3 factorial है, हमारे number of events के denominator पे, हमने काम किया, इसी पे calculations की, solve किया, हमारा answer आया, number of events थे 56, पर उन्होंने question में number of events नहीं पूछे हम से, उन्होंने probability पूछी है, कि 8 सी के उच्छालने में से, 3 heads आने की क्या probability होगी, तो 56 हमने लिखा numerator में, क्योंकि numerator में हम लिखते है number of events, और denominator में हमने लिखा 2 raised to power 8, जिसकी value होती है 256, जब हमने इसको solve किया, हमारा final answer आगे 7 by 32, तो आप देख सकते हैं कि हमने 3 question की है, तीनों के तीनों question के answer fractions में आए, तो इससे यही साबित होता है, कि probability के आपके जो भी question आएंगे, उनकी हर किसी की value fraction में ही होगी, अगर value 1 होगी, तो मतलब वो probability 100% true होगी, अगर probability की value 0 होगी, तो यानि वो probability 100% false होगी, कैसे यह चीज़ मैंने आपको वीडियो के starting में example देखके समझाई थी, तो इसी question के साथ हम अपना part 1 probability का end करते हैं, यह थोड़ा complicated सा chapter है, पर इससे एक दो बार आप ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा, खासकर formulas पे जरूर focus कीजिएगा, कौन सा formula कब लगेगा, तो हमारा answer क्या आजाएगा, अगर वो formula आप नहीं भी लगाओगे, जैसा कि मैंने आपको question 2 में बताया, उसके बावजूद भी answer आएगा, पर वो question थोड़ा लंबा चला जाएगा, अगर आपको ये वीडियो पसांद आई, तो इससे like कीजिए, साथ ही साथ हमारे चनल को subscribe कीजिए, और इस वीडियो को अपने friends के साथ share कीजिए, Thank you